हेलो स्टूडेंट, नमस्कार। कैसे हो आप? I hope अच्छे होंगे। आज हम सीखेंगे लाभ हानि यानी कि प्रॉफिट एंड लॉस से रिलेटेड क्वेश्चन। तो कुछ इसका डिटेल समझ लेते हैं। क्रय मूल्य, कॉस्ट प्राइस। क्रय मूल्य या कॉस्ट प्राइस उसे कहते हैं जिस दाम में हम कोई भी चीज को खरीदते हैं। विक्रय मूल्य यानी कि सेलिंग प्राइस, वैसा दाम जिसमें हम वस्तु को बेचते हैं। फॉर एग्जाम्पल, यदि हम कोई बुक पचास रुपया में खरीदे तो ये क्या हो गया? कॉस्ट प्राइस। ठीक है। यदि हम उसको हम साठ रुपया में बेच दिए तो क्या हो गया? सेलिंग प्राइस। तो पचास रुपये में खरीदे, साठ रुपये में बेच दिए, तो कॉस्ट प्राइस समझ गए और सेलिंग प्राइस समझ गए। अब क्या होता है, देखिए कॉस्ट प्राइस, ये कॉस्ट प्राइस हो गया। यदि हम कॉस्ट प्राइस में घटा करके बेचते हैं, ठीक है, यदि रुपया को घटाते हैं तब बेचते हैं तो ये क्या हो जाएगा? हानि। और यदि कॉस्ट प्राइस में यानी कि क्रय मूल्य में रुपया को बढ़ा करके बेचते हैं तो ये क्या हो जाएगा? लाभ यानी कि प्रॉफिट, हानि यानी कि लॉस। ठीक है। अब देखिए लाभ बराबर क्या होता है? लाभ बराबर होगा, ये देखिए साठ रुपया और पचास रुपया, तो साठ रुपया ज्यादा है ना, तो क्या हो जाएगा? लाभ बराबर विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। ठीक है, ज्यादा में ना कम घटता है तो लाभ क्या हो जाएगा? विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। हानि बराबर क्या हो जाएगा? क्रय मूल्य, क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य। ठीक है, अब एक क्वेश्चन इससे रिलेटेड बनाएंगे। तो ये क्वेश्चन हो गया। क्वेश्चन है, किसी वस्तु को अस्सी रुपया में खरीद कर सौ रुपया में बेच, बेच देते हैं तो लाभ और लाभ प्रतिशत ज्ञात करें। तो यहाँ देखेंगे हम लाभ, लाभ का फॉर्मूला क्या लिखा थे? लाभ बराबर विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य।
ठीक है, विक्रय मूल्य कितना है? सौ रुपया। क्रय मूल्य कितना है? अस्सी रुपया। तो सौ में से अस्सी घटाएंगे तो क्या हो जाएगा? बीस। बीस रुपया जो है ये क्या हुआ? लाभ। अब देखिए लाभ प्रतिशत क्या होगा? लाभ प्रतिशत बराबर लाभ गुना सौ बटा क्रय मूल्य। तो लाभ कितना है? बीस गुना सौ बटा क्रय मूल्य कितना है जिसमें हम खरीदे थे? अस्सी रुपया। तो ये क्या हो जाएगा? बीस चौक काटेंगे, बीस चौक अस्सी और चार पचे पच्चीस चौक सौ। तो ये लाभ प्रतिशत कितना हो जाएगा? पच्चीस परसेंट। अब दूसरे क्वेश्चन में देखेंगे, किसी वस्तु को साठ रुपया में खरीद कर तीस रुपया में बेचते हैं तो हानि और हानि प्रतिशत ज्ञात करें। तो इसमें साठ रुपया क्या हुआ? क्रय मूल्य, और तीस रुपया क्या हो गया? विक्रय मूल्य। तो हानि प्रतिशत क्या होता, हानि बराबर क्या होता है फॉर्मूला? क्रय मूल्य, जैसा कि ऊपर लिखवाए हैं, क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य। ये हो गया क्रय मूल्य मतलब कॉस्ट प्राइस सॉरी और माइनस विक्रय मूल्य यानी सेलिंग प्राइस। तो कॉस्ट प्राइस कितना हो गया? साठ। विक्रय मूल्य क्या हो गया? तीस। तो ये क्या बच गया? तीस बराबर हानि हो गया। अब देखिए हानि प्रतिशत, हानि प्रतिशत क्या होता है? हानि गुना सौ बटा क्रय मूल्य। देखिए हानि प्रतिशत लाभ प्रतिशत, सिर्फ लाभ प्रतिशत में यहाँ लाभ हो जाएगा और हानि प्रतिशत में यहाँ हानि हो जाएगा, बस यही अंतर, और कोई अंतर नहीं है। तो हानि कितना हो गया? तीस गुना सौ बटा क्रय मूल्य कितना था? साठ रुपया बटा साठ। तीस इकाई तीस, तीस दूनी साठ, दो इकाई दो, और ये पचास। हानि बराबर पचास परसेंट। I hope आपको ये वीडियो पसंद आएगा। पसंद आएगा तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।